पंद्रा जून दो पहर दो बजे गलवान घाटे हिमालाई की उचाईयों पर भारत्य सीमा का एक सुधूर वीरान इलाका कॉर्पल एहमद बेस को खबर देते हैं कि फॉवर्ट पोस्ट से जंडा नदारत है सर देखे वहाँ और भी है परवतों पर उस दिन स्वाजी कमांडो अकेले नहीं थे दुश्मन जैनिकों ने गिर्टे पत्थरों की आज लेकर स्वाजी यूनिट पर धवा बोल दिया कबिन बेस का स्कॉर्ट थ्री का भार देश्यात्र में घुस्पाजी उसे सामना हुआ रिपीट स्कॉर्ट थ्री का दुश्मरों से सामना हुआ लेटनेंट सिंग की पिट्रोल थ्री तीर को जिस आखरी विरोधी का सामना करना पड़ा वो थे भूस खलन से गिरे पत्थर और चट्टा और धिर अंधेरा चा गया छे गंटे बाद जब लेटनेंट सिंग की आख खुली तो उनका सर चक्रा रहा था पहार से हुई पत्थरों की उस बोचार से खरोचों और घावों के साथ उनके सर पर भी चोटाई थी पिर भी उनकी हालत उन दोनों फौजी भाईयों से बैतर थी जो उनके पास बर्फ में शहीर हो चुके थे कम से कम वो जिन्दा तो थे भारतिय सेना बिना लड़े कभी हार नहीं मानती और फौजी कभी पीछे नहीं हटता ये लड़ाई ऐसे खत नहीं होगी मैं ऐसा होने ही नहीं दूँगा बहादुरी, भाहिचारे और भारत के लिए फौजी लेकिन हो सकता है कि लेटनेंट सिंग का स्क्वार्ड नहां कैद हो एक टेंट नाल टेम की रोशनी में चमक रहा है ये तलाश शुरू करने के लिए एक अच्छी जगा हो सकती है उस छोटे से टेंट की तंग जगर में एक साइट टेबल, एश्ट्वे, एक जलती हुई सिगरेट और कुछ बकसों के उपर गैस वाली लाल टेम रखी थी पर सबसे ज़रूरी था एक कैदी जो रसी उन से बंधा हुआ था रवी, लेटनेंट सिंग की टुकड़ी का सबसे कम उम्र का जवान जिसे इतनी बुरी तरह पीटा गया के उसका चेहरा काला और नीला पड़ गया उसमें शायद थोड़ा होश बाकी था सर, उन्होंने दुसरों को बंदी बना दिया रवी ने कहा रिपोर्ट बाद में फॉजी, पहले तुम्हें छुडाना होगा नहीं सर, दुसरों को अपकी मुझ से ज़्यादा जरूत है मैं किसी को पीछे नहीं छोड़ता फॉजी लेटनेंट सिंग, नवी के पैरों से रसी खोल में लगते है गेर होगे सर, पीछे देखे एक जश्मन सिपाही टेंग में आता है और लेटनेंट सिंग को पीछे से पकड़ लेता है टेंग में उनके बीच संघरश होता है और बगसे गिर जाते है बगसे पर रखी लाल टेम गिर कर टोट जाती है और उससे गास निकलने की आवाज के साथ हवा में बगनू ठैल जाती है रवी निकलो यहां से लेटनेंट सिंग रवी को खोलना चाहते है पर देखते हैं कि वो बेभोश है रवी कोई प्रतिक्रिया नहीं लेटनेंट सिंग लड़ रहे थे पर जवान तब तक बुरी तरह बेभोश हो गया था लेटनेंट सिंग उस जलते टेंट से बच निकले महीं सब्सक्राइब दूसरों को आपकी मुझ से ज़्यादा ज़रूत है रवी की ये शब्द लेटनेंट सिंग के कानों में गुंज रहे थे सर मुझे तो लगा कोई नहीं आएगा निडर और एक जोट भूलना मत अहमद बस एक काम करना बाकी है इसे इसकी सही जगे पहुचाना है रवी, करन, सुनील और जावेद के लिए वो इसे घर वापस पहुचाने के लिए शहीद हुए सर, आज आप में मेरी जान बचाई है समझ नहीं आता मैं आपका शुक्रिया कैसे अदा करूँ मुझे शुक्रिया मत को है मत फौजी यही तो करते हैं जहां भी भारतिया धोज लहराता है वहां हम अपनों की हिफाज़त करते हैं मुझे गर्व है मैंने आपके साथ इस देश की सीवा की है सर अभी काम खत नहीं हुआ है अभी तो बहुत कुछ करना बाकी है